आज फिर से एक न्यू ब्लोक में स्वागत है हम बात करने वाले हैं जारखंड में इस थी देवगर जक्सन के बारे में जो 2011 में बनाया गया है इस जक्सन का कॉड्ड डी जी एच आर है यह जक्सन असन्सोल रेलवे डिविजन के अंदर आता है यह रेलवे इस्टेशन भागलपूर और दुमका सहर को देवगर सहर में जोडने का मुख्ष काम करता है अभी हम जो हैं दिखा रहे हैं आपको रेलवे इस्टेशन के टिकट गर तो आप हमारे साथ कंटिनी ब्लोक में बने रही है चैनल पे नए हो तो लाइक जो दिखे रहा तीन नमर प्लैटफॉर्म और हम अभी यहां खड़ा है एक नमर प्लैटफॉर्म और ट्रेन जो आज हुआ है जिसी से सफर होगा देवगर से दुम का ट्रेन का जो टाइम था 11 बज के 34 मिनट था लेकिन यह 11 बज के 45 मिनट में आया तो चलिए आप हमारे साथ फुल ब्लॉब में बने रही है आपको दिखाते हैं कुछ रास्तिया का व्यूज देवगर से खुलने के बाद जो पहला इस्टो पे जो आता है वह मुहनपूर आता है कफी काफि सुन्दर व्यूज कर न जा रहा आगे जो सामने दिखाई दे रहा वह तिरकुच परवत दिखाई दे रहा है और इसके बाद जो नैक्स स्टो पेज्ट आता है और वह बहुच्त है घौर्मोर बहु dl यहांका पेड़ा जो आपके टेस्टी होता है यहां कभी आए यहां का पेडा का स्वाद आप आवस्चे के लिए सामने पन्नी में दिखा ही तेरा ये पेडा भेशने वाला यह फ्रेन में घुम-घुम के पेडा बेचते है बिदाए वेचने वाला गुभर मोरा अब और अब जो इस टोपे जाने वाला है वो है धन पद्डी यहां भी कुछ टाइम रुके गई धन पद्डी में भी और अभी हम जो है आचुके हैं चंदन पहाडी इसके बाद जो है इस्टेशन है बाबा बाशुकिनास यानि बाशुकिनास इस्टेशन है पहुंची गए यह काफी जो है साफ सुत्रा इस्टेशन बनाया गया है देखते हैं एक नंबर फ्लैट फॉरम पर हमाई ट्रेंज जो है चल रही है अभी बाशुकिनास पहुंच गए हम कि यहां पर तो रुकेगी ही रुकेगी ट्रेंज अश्किनास के बाद जो है नाय इस्टेशन है जामा जामा के बाद जो है नई मदनपूर हम पहुंच चुके हैं इसके बाद जो है इस्टोपेज है दुमका और हम पहुंच गए है अभी और हम देवघर से चले थे दुमका के लिए और हम पहुंच गए दुमका अलांकि 15 मिन ट्रेंड लेट आई लेकिन एक घंटा में हमको दुमका पहुंचा दिया यहां पे इस्टे संदुमका से बाहर निकल चुके हैं अगर इधर आप टैक्सी या टोटो वगरा लेकर के मार्केट वगरा दुमका का जा सकते हैं अगर आपको यह व्लोग अच्छा लगा तो पवनमारवारी जेच यूटूब चैनल को लाइक सस्क्राइब और बेला एकन घंटी प्रेस कर दें धन्यवाद